हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? जैसा कि कल मैंने बताया था कि आप लोगों के साथ पाव भाजी मसाला की रेसिपी मैं शेयर करूँगी, तो आज मैं होममेड पाव भाजी मसाला की रेसिपी शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ले लिया है एक कप धनिया और छोटे कप से है, और उसी के साथ एक टुकड़ा दालचीनी का, दो लौंग, दो जो है हमने यहाँ पे ले लिया है छोटी इलायची, और दो से तीन लौंग के हैं, हमने टुकड़े कर लिए थे इसके, और एक मोटी इलायची, वो भी इसका छिलका हम निकाल देंगे, सिर्फ इसके दानों का यूज़ करेंगे। तो ये जो है इसकी क्वांटिटी आप ज़रूर देख लीजिएगा, और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर हमें इसमें नहीं चाहिए, तो बस थोड़ी बहुत महक चाहिए इसमें। और ये देखिए एक हमने चक्री का फूल, जिसको पत्थर का फूल हमने ले लिया है, और थोड़ी सी एक चम्मच काली मिर्च के दाने ले लिए हैं, और थोड़ा सा सौंफ, सौंफ बहुत ज़रूरी है पाव भाजी मसाले में। और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे हम दो तेज़ पत्ते, दो से तीन छोटे छोटे हैं तो हमने तीन तेज़ पत्ते ले लिए हैं, तीन से चार ले लीजिए, अगर बड़े बड़े हैं आपके तेज़ पत्ते तो दो ले लीजिए। और जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो है कश्मीरी लाल मिर्च। यहाँ पे मैं तीखी लाल मिर्च नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा तीखा नहीं खाती हूँ, अगर आपको ज़रूरत है तो आप ले सकते हैं। और फ्रेंड्स दो टेबल स्पून यहाँ पे ज़ीरा ले लीजिए साबुत, और उसके बाद में हम यहाँ पे नमक डालेंगे। नमक हमने डाल दिया है यहाँ पे एक चम्मच बड़े चम्मच से, और इसी नमक में हम अपने मसाले बहुत धीमी धीमी आंच पर कि बिल्कुल भी ये जलने ना पाए और इसकी खुशबू भी बहुत ज़्यादा अगर जल जाएगा तो निकल जाएगी फ्रेंड्स, तो ध्यान दीजिए बहुत धीमी धीमी आंच पर हम अपने मसालों को रोस्ट कर लेंगे आराम से चलाते हुए। और ये मसाले आप बना के रख लीजिए कम से कम पाँच से छः बार आप ज़रूर जो है। और एक चीज़ और ध्यान दीजिए फ्रेंड्स कि मिर्ची में जो कश्मीरी मिर्च होती है इसके बीज भी तीखी होती है, तो मैंने इस मिर्ची से बीज को जो है निकाल दिया है, तो इस मिर्ची में हमारे बीज बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ कलर के लिए है ये। तो ये बस यही पाव भाजी में मसाले पड़ते हैं फ्रेंड्स। और इसमें हमने थोड़ी सी हींग ऐड करी है। हींग हम बाद में जब पीसने जाते हैं उसको मैंने भूना नहीं है, जब पीसूँगी उसके बाद ऐड कर दूँगी। और धनिया तो हमने साबुत ले लिया है, बट इसमें हम हल्दी भी ऐड करेंगे फ्रेंड्स। हल्दी जो है हम ऐड करेंगे वो मेरे पास पिसी हल्दी है, तो वो मैं इसी में एक से डेढ़ चम्मच हल्दी ऐड कर दूँगी कलर के लिए। तो ये देखिए इसी तरीके से आप मिर्ची को दबाते हुए नमक में मसालों को अच्छे से रोस्ट कर लीजिए। अगर आपको लगे कि आपकी मिर्ची नहीं परफेक्ट पकी है और बाकी मसाले हो गए हैं तो फटाफट से इसको आप प्लेट में ट्रांसफ़र कर लीजिए और मिर्ची अलग से निकाल के दोबारा से रोस्ट कर सकते हैं पैन में।
मेरी हो गई थी, मैंने नमक के साथ ही इसको भून लिया था फ्रेंड्स। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा हमको जलाना नहीं है, इसकी फ्लेवर को और खुशबू को बिल्कुल बरकरार रखना है। तो एक बार ये ठंडा हो जाए, उसके बाद हम मिक्सी जार में डालकर बारीक पेस्ट बना लेंगे। तो ये देखिए मसाले हमारे ठंडे हो गए हैं फ्रेंड्स, अब हम इसको पीस लेंगे। तो पीसने के बाद देखिए हल्दी हमने डाल दिया है इसमें एक चम्मच पीसते टाइम, तो बहुत अच्छा इसका कलर आया है और बहुत ही टेस्टी मसाला आपका तैयार हुआ है। ये बनके आपको मार्केट से लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो देख सकते हैं उतने से मसाले में हमने एक बाउल भर के बना लिया है। कम से कम इसमें हम आठ से दस बार पाव भाजी बना लेंगे, इतने मसाले मेरे बन के तैयार हुए हैं। तो अगर मसाले की रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़।